जय Hind, good morning, welcome to study powerpoint, this is Ankit Maurya. Electrical machine first की इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। बताना चाहता हूँ लेसन टू की ये दूसरी वीडियो होने वाली है डीसी मशीन की। इससे पहले हमने काफ़ी सारी वीडियो बनाई है, उसको आप देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, क्योंकि वो सभी पाँच नंबर के आते हैं। अब देखिए आज की हमारी वीडियो की टॉपिक है Types of armature winding, मतलब कि armature winding कितने प्रकार की होती है इसके बारे में जानेंगे। लेकिन armature winding के बारे में जानने से पहले आपको यह जानना होगा कि इसमें क्या-क्या और भी चीजें होती हैं, क्योंकि सिर्फ वाइंडिंग से ही नहीं मतलब है, उनके जो वायर्स होते हैं, जो कॉइल्स बनेगी उसको कैसे कनेक्टेड किया जाता है, इन सब को बारे में भी आपको जानना है। तो चलिए देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से बताने वाला हूं और ध्यान से सभी लोग सुनेंगे और अंत तक देखेंगे। और इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा, ये ध्यान दीजिए। पीडीएफ अभी मत डाउनलोड कीजिए, अभी पहले समझ लीजिए फिर पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा। देखिए armature winding को करने से प्रयुक्त मतलब पूर्व उसमें प्रयुक्त होने वाले काफी सारे शब्द हैं, उनको जानना अति आवश्यक है, जो कि इस प्रकार है। जब से सबसे पहले नंबर पर आता है चालक। चालक को इंग्लिश में बोलते हैं कंडक्टर। क्या होता है कंडक्टर? वह कॉइल, मतलब ठीक है, वह कॉइल तार जो चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव में रहती है, चालक कहते हैं। क्योंकि गाइस यही कॉइल में मतलब आपका क्या होता है, इसी में आपकी करंट वगैरह फ्लो होती है, इसी से तो आपका मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। तो इसमें चालक यही बताया गया कि वह कॉइल तार जो चुंबकीय क्षेत्र, मतलब ये जो कॉइल होती है मैग्नेटिक फील्ड में ही तो रहती है, तो वही आपका होता है चालक कहते हैं। दूसरा आता है वर्तन, जिसे टर्न्स कहते हैं। जब आपको बताएंगे टर्न, इतने टर्न का आपको करना है तो आप इसका मतलब वर्तन समझेंगे। टर्न याद कीजिए, दोनों हिंदी इंग्लिश दोनों याद कीजिए। अब देखिए श्रेणी क्रम में जुड़े दो चालकों के वर्त, मतलब दो चालकों से एक वर्तन निर्मित होता है जिसकी प्रथम भुजा ए बी दूसरी सी डी होती है। आपने जब टेंथ में थे तो आपने इसके बारे में डिटेल्स में पढ़ा ही होगा, मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो कुछ इस तरीके से, जैसे देख लो ए बी सी डी हमने कहा, देखो ये कुछ इस तरीके से, इस तरीके से हो गया, ये देखो ए आपका ए हो गया, ए आपका बी हो गया, ए सी हो गया, ए डी हो गया। तो कुछ इस तरीके से होते हैं ये, मतलब श्रेणी क्रम में यहाँ से यहाँ तक आपका आधा चालक, दूसरा, तो ये श्रेणी क्रम में जुड़ा तभी तो चालक बना। कुछ इसी तरीके से जनरेटर मोटर में भी वाइंडिंग की जाती है। तो दूसरा सिरा क्या होता है, सी डी, पहला ए बी होता है। दो चीज जान गए। तीसरी टॉपिक पे बढ़ते हैं जिसका नाम है कुंडली। कुंडली को हिंदी में बोलते हैं क्वायल, ठीक है, क्वायल बोलते हैं, क्वाइल्स भी बोलते हैं, दोनों तरीके से करते हैं। अब यह क्वाइल्स क्या होती है, देखिए जब एक या एक से अधिक वर्तन यानी जो ये टर्न है इन्हीं को श्रेणी क्रम में हम जोड़ देते हैं तो एक क्वाइल का निर्माण होता है। मतलब कि जो हमने अभी एक चक्कर करके दिखाया था, इसी तरीके से कई सारे चक्कर लगा देंगे तो वह एक हमारी क्वाइल बन जाएगी, या बोले पांच चक्कर भी लगा देंगे तो भी क्वाइल बन जाएगी, मतलब एक से अधिक लगा देंगे तो वह हमारी क्वाइल के श्रेणी में गिनती होने लगेगी।
तब कॉइल का एक निर्माण हो जाता है। प्रत्येक कुंडली के प्रारंभिक तथा अंतिम सिरों को दो अलग-अलग खांचों में स्थित किया जाता है। अब ये भी आपको ध्यान रखना है, जो हम कॉइल बनाएंगे, मान लीजिए इस तरीके से हमारा कम्यूटेटर है, इस तरीके से उसमें कम्यूटेटर सेगमेंट जो है, ये नहीं कि इसी स्लॉट में सब कर देंगे, नहीं, हम दो स्लॉटों में इस कुंडली को एडजस्ट करते हैं। मतलब यहाँ से वायर गया, ऐसे आया, फिर ऐसे इस तरीके से वाइंडिंग करेंगे, लास्ट में ये दो सिरे मिलेंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पे अलग-अलग खांचों में स्थित किया जाता है, मतलब वाइंडिंग जो करते हैं वो इसी तरीके से करते हैं। अभी दो प्रकार की वाइंडिंग होती है, आगे देखिएगा। अब देखिए जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो हमारा आता है पोल पिच। यह पोल पिच क्या होती है इसको समझ लीजिए, फिर अभी आगे फिगर वगैरह देखेंगे तो समझ जाएंगे। पोल पिच क्या होता है, armature पर मशीन के प्रत्येक ध्रुव के, ठीक है, armature पर मशीन के प्रत्येक ध्रुव के दूरी को क्या कहते हैं, पोल पिच कहते हैं। पोल पिच के, पोल पिच के कंडक्टर की संख्या अर्थात एक पोल के प्रभाव क्षेत्र में स्थित कंडक्टर की संख्या में व्यक्त की जाती है। यदि जेड कंडक्टर की armature, मतलब एक कंडक्टर जेड कंडक्टर की है, ठीक है, जेड कंडक्टर के armature वाली मशीन में पी पोल हो तो वाईपी यानी पोल पिच, वाई से आपका इस तरीके से होता है, पोल पिच करते हैं, जेड अपान पी होता है, और इनके बीच की जो डिग्रियां होती हैं वह 180 डिग्री पर ही होता है, ठीक है। मतलब ये नहीं कि ऐसे लेकर बस यहीं पे ऐसे करें, नहीं, 180 डिग्री पर इनका काम किया जाता है, इस पोल पिच को स्थित किया जाता है। मैं समझता हूं कि यहाँ पे थोड़ी सी आपको दिक्कत होगी, लेकिन कोई बात नहीं, अभी आगे जब फिगर देख के इसको समझेंगे तो आप समझ जाएंगे। आगे देखिए, आगे आपकी है क्या, कुंडली पिच। अभी मैं आपको बुक से दिखाता हूँ। अगला आप देखिए कुंडली पिच क्या होती है, फिर इसके बाद आपको हम बुक से दिखाते हैं। कॉइल पिच आपकी क्या होती है, कुंडली पिच। देखिए किसी कुंडली के दो भुजाओं के बीच की जो दूरी होती है ना, किसी कुंडली के दो भुजाओं के बीच की दूरी को कुंडली पिच कहते हैं। और देखिए जब आपकी कॉइल पिच जो होती है वो पोल पिच के बराबर होती है तो जो वाइंडिंग होती है वो फुल पिच वाइंडिंग कहलाती है और इसमें मैक्सिमम या कहें तो अधिकतम ईएमएफ प्रोड्यूस होता है। यदि वहीं पे गाइस बात करें जो कॉइल पिच होती है पोल पिच से कम है तो उसे शॉर्ट पिच वाइंडिंग कहते हैं और उसमें जो ईएमएफ है वो बहुत ज्यादा मैक्सिमम नहीं हो पाता है। आप यहाँ बुक में देखिए, ये देखिए वाईसी से शो करते हैं कॉइल पिच को, और यह दो आपके कम्यूटेटर खंड लगे हुए हैं, कम्यूटेटर सेगमेंट, इसके बीच में देखिए आपकी वाईसी दूरी दिखाई गई है। तो यही आपका हो जाता है क्या, आपका ये हो जाता है कॉइल पिच, ठीक है। ये पोल पिच की बात की जा रही है, मतलब दो पोल्स के बीच की दूरी की बात की जा रही है, उसके बीच की दूरी को पोल पिच, कुंडलियों, कुंडली के दो भुजाओं के बीच की दूरी को कुंडली पिच। देखिए नाम से सब स्पष्ट है। अगला है अग्र पिच, जिसे फ्रंट पिच बोलते हैं। फ्रंट पिच क्या होता है, armature में प्रथम कॉइल के अंतिम भुजा तथा दूसरे के पहले के बीच की, यही बीच की जो दूरियां होती इसे ही अग्र पिच वाई एफ से दिखाते हैं। ये देखिए आप यहाँ पे फिगर में भी देख सकते हैं। हमने क्या कहा, हमने यह कहा कि पहली कॉइल के दूसरे सिरे दूसरे के पहले सिरे, ठीक है। देखिए ये पहली कॉइल थी, पहली कॉइल की इस तरीके से यहाँ पे अंतिम सिरा और दूसरे के यहाँ पहले वाले, तो इन्हीं के बीच की दूरी को हम क्या कहते हैं, फ्रंट पिच कहते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यही चीज बताएगी।
उसके बाद गाइस आता है देखिए पश्च पिच यानी बैक पिच क्या होती है। देखिए एक ही कॉइल के पहले तथा अंतिम चालकों के बीच मापी गई दूरी पश्च पिच कहलाती है, वाई बी से शो करते हैं। अब देखिए मतलब क्या हुआ, हमने किसे कहा वाई बी से कहा ना। अब देखिए आप यहाँ पे वाई बी यहाँ पे लिखा गया है, यही पहले कॉइल के पहले और अंतिम भुजा, इन्हीं दोनों के बीच की दूरी को वाई बी से शो करते हैं, जिसे बैक पिच कहा जाता है। तो देखा कितने अमेजिंग तरीके से समझ गए। देखिए मैं सबका एक बार फिर से रिवीजन आपको कराता हूँ। जैसे पोल पिच हो गया, पोल पिच क्या होता है, armature मशीन के प्रत्येक ध्रुव खंड, प्रत्येक ध्रुव क्षेत्र के बीच की जो दूरी थी उसे पोल पिच कहते हैं, ठीक है, पोल पिच कहते हैं। Y P equal to Z Y P हो जाता है। कुंडली पिच क्या होता है, कुंडली पिच आपका होता है कोई कुंडली है ना, किसी कुंडली के दो भुजाओं के बीच की दूरी को वही आपका क्या होती है, कुंडली पिच होती है। कुंडली पिच को वाई सी से शो करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसी प्रकार से हमारा आया फ्रंट पिच, फ्रंट पिच आया है, तो फ्रंट मतलब अग्र पिच, अग्र पिच मतलब क्या, एक कॉइल का अंतिम सिरा और दूसरे के पहले के बीच की दूरी को फ्रंट पिच कहते हैं। और उसके बाद आया पश्च पिच, पश्च पिच मतलब बैक पिच आपका। और यह क्या होता है, पहली कॉइल का देखिए फर्स्ट आपका, और मतलब पहली कॉइल की फर्स्ट और अंतिम के बीच की दूरी वाई बी से शो करते हैं, बैक पिच हो गया। तो अमेजिंग है कि नहीं, बिल्कुल अमेजिंग है। बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला जो गाइस आपका टॉपिक है वो है परिणामी पिच या रिजल्टेंट पिच भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है, कोई भी दो कुंडली हो, उसमें नहीं बोला गया कि पहली दूसरी ऐसे कुछ कुंडली नहीं कहा गया, सिर्फ कहा गया दो निकटतम कुंडलियों के प्रथम चालकों के बीच की दूरी जिसे armature चालकों की संख्या में व्यक्त किया जाता है, इसे ही why are से शो करते हैं, यानी परिणामी पिच। आप यहाँ चित्र में देख भी सकते हैं why are से शो किया गया है। तो यहाँ पे देखिए प्रथम दो, ठीक है, प्रथम मतलब दोनों का प्रथम सिरा, तो ये देखिए दोनों के बीच के why are से शो किया गया है। और यहाँ पे भी देख सकते हैं why are से शो किया गया है, मतलब आपके ये तो आपका देखिए lap winding, ये wave winding में शो किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, तो why are दो प्रथम है ना, देखो दो चालक, और यही तो कंडक्टर की संख्या होती है भाई, तो इसी को तो armature चालक की संख्या बोलते हैं, तो यही आपका why are से शो किया जाता है। अगला आता है मध्यमान पिच यानी एवरेज पिच क्या होती है, इसको निकालने के लिए अग्र पिच प्लस पश्च पिच को जोड़ दीजिए और उसका हाफ निकाल दीजिए, तो मध्यमान यानी एवरेज आ जाएगा। इसे वाई ए से शो करते हैं। अब यह वाई ए आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा क्योंकि हम अपने से निकाले हैं ना, तो इसीलिए यहाँ पे क्या किया जाएगा, Y A is equal to Y B मतलब back pitch plus front pitch by two करेंगे तो आपका एवरेज पिच निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट गाइस आपका जो टॉपिक है वो है दिक परिवर्तक पिच यानी कम्यूटेटर पिच। कम्यूटेटर पिच क्या होता है, उन दो कॉपर खंडों के बीच की दूरी जिसे कॉपर खंडों की संख्या में व्यक्त किया जाता है, जिनसे किसी एक कॉइल के दो सिरे जुड़े होते हैं, ठीक है, जिनसे किसी एक कॉइल के दो सिरे जुड़े होते हैं, कम्यूटेटर पिच कहलाता है, वाईसी से शो करते हैं। अगर हम lap winding निकालना है, इस फार्मूले को याद कर लीजिए, आगे इसकी बहुत सारी जरूरत पड़ने वाली है। तो lap winding के लिए यह फार्मूला क्या हो जाता है, Y C is equal to Y B minus Y F, और wave winding के लिए क्या होता है, Y C is equal to Y B plus Y F हो जाता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, दिक परिवर्तक जो आपका पीछे ना, यही देखिए, ये कम्यूटेटर सेगमेंट जो होते हैं यही आपका होता है क्या, दिक् परिवर्तक, जिसे देख सकते हैं वाईसी से, वाईसी से शो किया गया, मतलब कम्यूटेटर पिच। यहाँ पर भी वाईसी से देख सकते हैं। और यह ध्रुव, वो जो पहला वाला बताए थे क्या आपका पोल पिच, तो वाईपी था, तो यहाँ पे नहीं, तो यहाँ देख सकते हैं आप lap winding में आपका यहाँ पे होता है, wave winding में आपकी यहाँ पे होती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब आपका जो मेन टॉपिक है आप उस पर आ जाइए, जिसका नाम है armature, ठीक है। Armature winding are two types, मतलब armature winding के प्रकार। यह armature winding दो प्रकार से हम कर सकते हैं, या तो हम lap winding में करें या फिर wave winding में। इन दोनों को आप याद कर लीजिए, पेपर में यह पूछा भी जाता है। आगे जब न्यूमेरिकल प्रॉब्लम अभी सॉल्व करेंगे तो वहां पे इसकी जरूरत होगी, आप इसका वहां पे यूज करेंगे, तो इसलिए इसको अच्छे से समझ लीजिए। मैं आपसे कहना चाहता हूं सिर्फ एक बार अच्छे से समझ लेना, गारंटी हमारी है, आपको पक्का समझ आएगा। फिगर बस याद किए रहना। तो पहले देखो क्या कहा जा रहा, पहले फिगर देखते रहो, मैं बताता हूं फिर सुनो क्या है। वह वाइंडिंग जिसमें पहली कुंडली का अंतिम सिरा, देखिए पहली कुंडली का अंतिम सिरा दूसरी के पहले से, ठीक है, देखो पहली का अंतिम सिरा और यह दूसरी के पहले से कनेक्टेड रहता है, और यह दोनों जो कनेक्टेड आपस में है, यह दोनों एक तामखंड से कनेक्टेड रहते हैं। इसी प्रकार से दूसरी कुंडली का दूसरा सिरा तीसरी कुंडली के पहले सिरे से जुड़ा होता है और यह दोनों एक दूसरे सेगमेंट, मतलब कम्यूटेटर जो सेगमेंट है आपके, उससे जुड़े रहते हैं। इस प्रकार से आपकी armature winding पूर्ण हो जाती है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। मैंने गाइस यहाँ पे अपने से कुछ नहीं बोला, अब देखो फिर भी वैसे अपने मन से रैंडमली बोल देता हूँ। lap winding क्या होती है, वह वाइंडिंग जिसमें क्या होता है ना कि जिसमें पहली कॉइल का अंतिम सिरा दूसरे के पहले से और यह दोनों एक ही तामखंड से जुड़े होते हैं। इसी प्रकार से आपका दूसरी का दूसरा सिरा तीसरी के पहले से और यह दोनों मिलकर एक ही तामखंड से जुड़े होते हैं। इस प्रकार से पूरी वाइंडिंग पूर्ण होती है और यही वाइंडिंग आपकी कहलाती है lap winding, जैसा कि आप चित्र ए में देख सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, या फिगर देखना है और इसी फिगर को याद करना है। जो भी बंदा या इस फिगर को याद किया रहेगा वह आसानी से लिख लिख ले जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, लिखने का तरीका यहाँ पे हमने दिखा दिया कि वह वाइंडिंग जिसमें पहली कुंडली का अंतिम सिरा दूसरी के प्रथम से जुड़ा होता है और ये दोनों एक ही तामखंड से जुड़े रहते हैं। इसी प्रकार से दूसरी कुंडली का अंतिम सिरा बोले या दूसरा सिरा बोल सकते हैं, ठीक है, अंतिम सिरा भी बोल सकते हैं। अंतिम सिरा दूसरा सिरा तीसरी के पहले से जुड़े रहते हैं और ये दोनों मिलकर एक ही तामखंड से जुड़ते हैं। इस प्रकार armature winding पूर्ण होगी और आप चित्र में देख सकते हैं। तो बस यही चीज है lap winding. अब हम लोग समझते हैं कि हमारी जो wave winding होती है वह किस प्रकार से होती है, क्योंकि wave winding को भी जानना बहुत ही जरूरी है। तो wave winding समझिए क्या होती है। इस वाइंडिंग में एक पोल के प्रभाव क्षेत्र में, इस वाइंडिंग में क्या किया जाता है, एक पोल के प्रभाव क्षेत्र में स्थित चालक का एक सिरा कम्यूटेटर से और दूसरा सिरा निकट स्थित विपरीत पोल के प्रभाव क्षेत्र में जुड़ा रहता है। आप फिगर देखेंगे तभी समझ पाएंगे, ऐसे नहीं। देखिए हमने यही बताया, इस वाइंडिंग में क्या जाता है, एक पोल के, एक पोल आपका मान लीजिए यहाँ पे है, तो एक पोल के पहला सिरा क्या होता है आपका, देखिए कम्यूटेटर से, आपका कम्यूटेटर है इससे, और दूसरा सिरा निकट स्थित दूसरे विपरीत पोल के प्रभाव क्षेत्र में, यह देखिए इसका, और यह यहाँ से गया देखिए दूसरे के प्रभाव क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, ठीक है, दूसरा सिरा। इसी प्रकार से चालक का दूसरा सिरा तीसरे के पहले से, ठीक है, इसी प्रकार से चालक का आपका दूसरा सिरा तीसरे के पहले से इस प्रकार से आपका यहाँ पे देख सकते हैं जुड़ा रहता है। अभी इस डायग्राम को जब बड़ा सा और बनाएंगे तो अच्छे से और समझ में आता है, अभी आगे दिखाएंगे भी। तो उससे जुड़ा रहता है तो आपका क्या होता है, पहले सिरे जुड़ा रहता है, और इस प्रकार इसका दूसरा सिरा कम्यूटेटर से जुड़ा होगा और अगले पोल के प्रभाव क्षेत्र में स्थित से पहले से जुड़ा होगा। मतलब क्या हुआ भाई, देखो पहला तो आपका इस तरीके से यहाँ पे कम्यूटेटर से, दूसरा इसका निकटवर्ती दूसरे पोल के प्रभाव क्षेत्र से पहले चालक से जुड़ा होगा, और इसी प्रकार से दूसरे का जो पहला सिरा यहाँ से कनेक्टेड और तीसरे के पहले से इसका दूसरा सिरा कनेक्टेड हो जाएगा और वह कम्यूटेटर सेगमेंट से। इस तरीके से आगे यह बढ़ती रहती है और lap winding आपकी wave winding sorry wave winding आपकी कंप्लीट हो जाएगी। इस प्रकार से देख सकते हैं wave winding पूरी सीरीज में चलती रहती है, ठीक है, जिसे हम लोग wave winding बोलते हैं। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं इस तरीके से आया और यहाँ पे कम्यूटेटर सेगमेंट लगा, वाई सी मतलब commutator pitch, Y B back pitch, Y F front pitch, Y R आपका क्या, वाई आर से किसको शो करते हैं, एक सेकेंड, वाई आर से आपको, हाँ वाई आर से रिजल्टेंट पिच को शो किया जाता है। तो इस प्रकार से गाइस हो जाता है। आज की टॉपिक यहीं पे एंड करेंगे क्योंकि आज की टॉपिक सिर्फ वाइंडिंग थी, वाइंडिंग पेपर में आती है इसलिए इंपॉर्टेंट है, तो याद कर लीजिए। आई होप आप समझ गए होंगे इस वीडियो को, तो इस वीडियो को लाइक करें, नए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नए इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के पास ताकि वो भी लाभ उठा पाए इसका। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नए Video Lecture में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।